आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक बहुत ज़्यादा स्पेशल इंडिया की फर्स्ट 160 सीसी Trike Bike, जिसको यहाँ पे कस्टमाइज़ किया है Jaggi Customs ने। और जो Bike का यहाँ पे यूज़ किया गया वो है यहाँ पे bajaj Avenger 160 सीसी। ये जो Trike Bike है ये बहुत ज़्यादा स्पेशल है क्योंकि ये डिसेबल्ड लोग जो कि चलने फिरने में और बाहर आने जाने में जिनको दिक्कत होती है उन सभी के लिए ये Bike बहुत ज़्यादा स्पेशल है। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ इस वीडियो को प्लीज़ आप लोग ध्यान से देखिएगा और प्लीज़ हो सके इस वीडियो को शेयर करिएगा ताकि जिनको इस Bike की नीड हो उन तक ये वीडियो पहुँच पाए और उनकी कहीं ना कहीं इसे यहाँ पर हेल्प हो पाए। ये Bike आप लोग कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब आप लोग मार्केट लेके जाना है। और ये Bike का स्पेशल क्वालिटी क्या है, ये Bike फ्रंट में भी जाती है, साथ साथ इसमें रिवर्स गियर भी दिया हुआ है। तो आपकी Bike कोई सी भी Bike हो, अगर आपको ये Trike Bike बनानी है तो डेफिनेटली आपको Jaggi Customs से यहाँ पे कांटेक्ट करना चाहिए। वो बहुत अच्छे से आपकी Bike को कस्टमाइज करके देंगे। मैंने सारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स सब कुछ अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है Jaggi Customs का। अगर आपको इस Bike से रिलेटेड कुछ और भी जानकारी चाहिए या आपको अपनी Bike को इस तरह की Trike Bike में कन्वर्ट करना है तो डेफिनेटली आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को प्लीज़ आप लोग जितना ज़्यादा शेयर करेंगे उतना ज़्यादा ये वीडियो दूसरे तक पहुंचेगा और वीडियो को प्लीज़ लाइक करके मुझे ज़रूर बताएगा। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। मैं आपको सारा डिटेल्स बताऊंगा, क्या क्या चीज़ें हैं, किस तरह से काम करती है, सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने मिल जाएगा। So let's begin the video. So friends आप लोग देख सकते हैं ये एक कस्टमाइज Bajaj Avenger स्ट्रीट 160 सीसी जिसको एक Trike Bike में बनाया है। आप लोग देख सकते हैं इस Bike में टोटल तीन व्हील्स हैं जिसके कारण इसको Trike Bike कहा जाता है। इस तरह के Bike काफ़ी ज़्यादा जो डिसेबल्ड लोग होते हैं जिनको चलने फिरने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है उन सभी लोग के लिए ये सच में एक बहुत स्पेशल Bike है। और आप लोग देख सकते हैं इस Bike की मतलब कितना अच्छे से, कितना नीट एंड क्लीन Bike में वर्क किया, मतलब ऐसा लग भी नहीं रहा है कोई अलग से ढांचे ढांचा जोड़ दिया गया है। जैसे कि आप लोग नॉर्मली स्कूटी वगैरह में देखते हैं साइड में दो व्हील्स नॉर्मली जोड़ देते हैं, पर इस Bike की स्पेशलिटी देखिए, इस Bike में आपको रिवर्स गियर की भी फीचर दिया हुआ है जो कि आप सभी लोग आगे इस वीडियो में देखेंगे। अभी आप लोग इसका कुछ ऑफ रेंज देखिए, मतलब इसको चलाने में कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आती है, बिल्कुल आराम से चलता है। मतलब इस Bike में काफ़ी ज़्यादा वर्क भी किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है इस ओवरऑल मैकेनिज्म को तैयार करने में, टेस्टिंग की जाती है, उसके बाद ही फाइनल प्रोडक्ट में इसको फिट यहाँ पे किया जाता है। क्योंकि इसके पीछे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें लगती हैं, काफ़ी ज़्यादा इंजीनियरिंग चीज़ें लगती हैं कि किस तरह से पूरा मैकेनिक्स काम करेगा, किस तरह से इसका ओवरऑल परफॉर्मेंस मिलेगा। तो उस सब सारी चीज़ों को टेस्टिंग करके आपको कुछ इस तरह का वर्क देखने मिलता है। तो आप सभी लोगों ने देखा अभी इस Bike में इन्होंने इसका रिवर्स गियर भी लगाया। तो इसमें जो Bike में जो गियर है वो आप लोग हैंड से भी चेंज कर सकते हैं, जो कि आपको मैं दिखाऊंगा क्लोज शॉट से, और आप लोग चाहें तो आप लोग पैर से भी यहाँ पे गियर वगैरह चेंज कर सकते हैं। ये इसका रिवर्स फंक्शनैलिटी वाला फीचर दिए किस तरह से देखिए ये, ये एक्सीलेटर दे रहे हैं लेकिन Bike यहाँ पे पीछे जा रही है। तो यही इसका एक बहुत यूनिक फीचर है, मतलब आप अपनी Bike को रिवर्स डायरेक्शन में भी चला सकते हैं। जैसे मतलब कोई भी अगर डिसेबल्ड होगा उसको Bike को पीछे करना है तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे दिक्कत आती है, पर इन्होंने इस Bike में ही सारा सिस्टम लगा दिया है। आप लोग अभी भी देखेंगे किस तरह से इसको रिवर्स करेंगे, मतलब सिंपली एक नॉब को पुश करते हैं तो ये रिवर्स डायरेक्शन में आ जाती है और जैसे ही अपना नॉर्मल जितना तेज़ एक्सीलेटर देंगे उतना तेज़ ये पीछे डायरेक्शन में रिवर्स जाएगी। तो आप लोग देख सकते हैं ये सिर्फ मात्र इसी जो लीवर है उसको प्रेस करते ही ये रिवर्स डायरेक्शन में जाना स्टार्ट कर दे रही है। अगर हम लोग बात करें इसके पीछे के व्हील्स के बारे में तो यहाँ पे थर्टीन इंच का अलॉय दिया गया है और वन सिक्सटी फाइव एम का यहाँ पे ट्यूबलेस टायर का यहाँ पे यूज़ किया गया है। और मैंने आपको जैसे बताया कि आप इस Bike का जो गियर्स हैं वो आप लोग हैंड से भी चेंज कर सकते हैं, चाहे तो इसके पैर से भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। ये रिवर्स वाला जो फीचर है वो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। अगर आप लोग देखिए जिसके प्रॉपर लेग्स काम करते हैं उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा ईजी होता है, लेकिन जिनके थोड़ा बहुत डिसेबल होता है उनके लिए रिवर्स करना भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो लेकिन आपको इस Bike में इस तरीके का कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आने वाले। इस Bike में आपको जो आपको अगर देखेंगे तो मोबाइल होल्डर, चार्जर वगैरह सब कुछ दिया हुआ है। और जैसे आप लोग वीडियो के स्टार्टिंग में भी देखा होगा इसके मडगार्ड में भी लाइट दिया हुआ है, मतलब एक सेफ्टी के मामले में भी काफ़ी अच्छा यहाँ पे इंप्रूवमेंट किया है। और आप लोग देखिए किस तरह से इस Bike में ये ऑफ रोडिंग वगैरह भी कर रहे हैं। तो इसकी एक कैपेबिलिटी है, मतलब इसका जो पीछे का जो फ्रेम है वो कितना ज़्यादा मजबूत इन्होंने बनाया है, कितना ज़्यादा अच्छे से बनाया है ताकि इसमें ऑफ रोडिंग करना भी काफ़ी ज़्यादा ईजी है। अभी यहाँ पर आप लोग इसका एक प्रॉपर डेमो देखिए किस तरह से ये Bike रिवर्स डायरेक्शन में किस तरह से जाती है। आप लोग देखिए कितना ज़्यादा हिल है। आप लोग भी सोच रहे होंगे कितने में Bike अच्छे से चढ़ेगी नहीं चढ़ेगी, लेकिन आप लोग ध्यान से ज़रूर देखना कि कितना ज़्यादा स्लोप होने पे भी ये Bike कितने आराम से पीछे चढ़ जाती है रिवर्स डायरेक्शन में। देखिए कितना मस्त तरीके से जा रही है, है ना, कमाल का प्रोडक्ट, मतलब काफ़ी यूनिक ये वर्क किया है। और आप लोग ना इस इस तरह का जो मैकेनिज्म चाहते हैं, अगर आप लोग रॉयल एनफील्ड में चाहते हैं या आप लोग bajaj Avenger 200 पर चाहते हैं, किस तरह Bike में चाहते हैं, तो आप लोग इस मैकेनिज्म को डेफिनेटली अपने लिए कस्टमाइज़ करा सकते हैं। और मैं आप लोग से रिक्वेस्ट भी करूँगा, बस इसलिए मैंने आप लोग से बार बार कह रहा हूँ कि प्लीज़ इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर भी करिए, क्योंकि मुझे पता है India में काफ़ी सारे लोग हैं जो इस तरह का वर्क खोजते हैं, अपनी Bike को चलाना चाहते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोग की Bike पॉपुलर होती है आपकी, कई कई लोग चलाना चाहते हैं रॉयल एनफील्ड, कई लोग चाहते हैं avenger. तो आप लोग अपनी Bike में भी कुछ इस तरह का मैकेनिज्म को डेफिनेटली करवा सकते हैं और बाइकिंग का, एक मोटरसाइकिल का आप लोग मज़ा डेफिनेटली ले सकते हैं। इस Bike के फीचर्स अभी भी सेम है, मतलब आपकी जो Bajaj Avenger स्ट्रीट वन सिक्सटी मिलता है उसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई, बिल्कुल ब्रांड न्यू Bike है, बिल्कुल ब्रांड न्यू Bike में आपको इस तरह का सिस्टम लगा गया। और आपको देखिए, मतलब आप लोग ध्यान से अगर देखेंगे तो पीछे का जो चेसिस है वही यहाँ पे लगा नया मतलब बैठा है। और आप लोग देख सकते हैं किस तरह से इसका ओवरऑल फिटिंग है। मुझे लगता है इन्होंने शायद इसको पेटेंट करने के लिए भी भेजा हुआ है, क्योंकि इस तरह का जो वर्क है मुझे लगता नहीं और भी कोई फ़िलहाल India में करता होगा। हालांकि काफ़ी सारे वर्क देखने मिल जाएंगे, लेकिन इस तरह का इतना ज़्यादा नीट एंड क्लीन वर्क मुझे मैंने फर्स्ट टाइम देखा है। आप लोग भी ध्यान दीजिए, जो पीछे का सीट वगैरह है वो बिल्कुल अनटच है, उसको कुछ भी वहाँ पे चेंजेस उन्होंने नहीं किया है। मतलब एक स्टैंडर्ड Bike ही है, Bike में ऐसा कोई बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं किया गया है। तो इसी को कहते हैं एक परफेक्ट फिटमेंट, बिल्कुल परफेक्ट अच्छे तरीके से इस Bike में वर्क आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। और इस Bike का इंजन वगैरह में अभी कोई भी चेंजेस नहीं किया, ऐसा कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं है। जो है इसके पीछे का व्हील निकाल के पीछे का जो बिल्कुल नया स्विंग आर्म का जो सेटअप बनाया है बनाया है इन्होंने, वो यहाँ पे देखने में सच में बहुत कमाल है। अभी आप लोग देखिएगा किस तरह से इन्होंने एक जो गियर लगाया है। आपको गियर का सिस्टम मैं अभी समझाता हूँ। जैसे मैंने बताया कि इसके गियर आप लोग हैंड से भी लगा सकते हैं और पैर से भी लगा सकते हैं। तो आपको Bike के बिल्कुल साइड में देखिएगा एक रॉड जैसे निकला हुआ है, उसके थ्रू आप लोग Bike का गियर यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। आपको डेफिनेटली मैं आपको दिखाऊंगा, आप लोग अभी आपको उतना देखने में नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन ये रिवर्स वाला फीचर आप लोग डेफिनेटली देखिए, जिस तरह से लीवर को प्रेस करते हैं और ये Bike आपकी पीछे डायरेक्शन में जाना स्टार्ट हो जाती है। तो ये काफ़ी अच्छा है, मतलब आप लोग चाहें तो इसको हैंड से भी गियर लगा सकते हैं, चाहे तो आप लोग इसको पैर से भी गियर लगा सकते हैं। अभी आप लोग इसका प्लीज़ एक क्लोज शॉट देखिए Bike का किस तरह से लुक है, और ताकि क्लोज शॉट में भी आपको इसका फ्रेम का यहाँ पे अंदाज़ा लग जाएगा कि किस तरह से इसका फ्रेमिंग यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है। पीछे से देखिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे वाइड है और इसका इंडिकेटर वगैरह अभी भी जो स्टॉक इंडिकेटर है वही इंडिकेटर यहाँ पे रखा हुआ है। और अगर आप लोग इस Bike को साइड प्रोफाइल से देखेंगे तो साइड प्रोफाइल से आपकी Bike कुछ इस तरह से लगती है और आपको कोई भी ऐसा अलग से फ्रेम वगैरह लगा हुआ नहीं दिखेगा। तो यही इनका मैंने जैसे मैंने बताया कि जो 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 इनका नीट एंड क्लीन वर्क है तो होता है वो भी आप लोग इस वीडियो के थ्रू देख ही पा रहे होंगे। फ्रंट लुक से भी देखें, ये वीडियो के मैंने काफ़ी सारे बार ऑलरेडी प्ले कर चुका है, तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे आइडिया लग गया होगा। लेकिन अगर आप सभी लोगों ने ध्यान से देखा हो तो एक छोटा सा लीवर जैसे वहाँ से निकला हुआ है, उसके थ्रू आप लोग यहाँ पे हैंड के थ्रू भी इसमें गियर वगैरह चेंज कर सकते हैं। सो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग को ये वन सिक्सटी सी सी के ऊपर एक Trike Bike का वर्क पसंद आया होगा। मैं उम्मीद करता हूँ पसंद आपको डेफिनेटली आया होगा। और अगर आप सभी लोग ने फर्स्ट टाइम इस तरह की कोई Bike देखी तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूँगा इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके आप लोग मुझे ज़रूर बताइएगा। पसंद नहीं आया है तो डिसलाइक कर दीजिएगा, कमेंट बताइएगा, कुछ भी डाउट तो आप लोग डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और Jaggi Customs का सारा कॉन्टैक्ट सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो डेफिनेटली इस Bike से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट है तो वहाँ पर भी जाके आप लोग उनसे यहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching, enjoy.